Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा जाली knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, बच्चों की frock में, shawl में, स्टॉल में डाल सकती हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो फोर के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे और ये जो डिज़ाइन है ये टोटल फोर रॉ का डिज़ाइन है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने एटीन स्टिचेस लिए हैं, सिक्सटीन फंदे फोर के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं एस स्टिच के लिए और बेस देने के लिए टू रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाली है। तो चलिए बनाते हैं। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब देखिए बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब इस फंदे को हमने ड्रॉप नहीं करना है, इसी के साथ सेकंड फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो देखिए इसको ड्रॉप नहीं करना है, बैक लूप से दो फंदे एक साथ लेंगे और दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब दो फंदों को ड्रॉप नहीं करेंगे, तीसरा फंदा साथ में ज्वाइन करेंगे। अब बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो देखिए अभी हमने तीन फंदे ड्रॉप नहीं करने हैं, साथ में फोर्थ फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारे पास यहाँ पर फिर से फोर फंदे हो गए हैं। One two three four, four फंदों को ड्रॉप करेंगे। तो देखिए ये हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने हर बार एक एक फंदा साथ में ज्वाइन करते हुए फोर फंदों से फोर फंदे बनाए हैं। तो देखिए फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार एंड तक रिपीट करते हुए जाएंगे। तो धागा पीछे रखेंगे और बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब नेक्स्ट फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब थर्ड फंदा ज्वाइन करेंगे साथ में और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे।
अब साथ में फोर्थ फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ड्रॉप करेंगे। तो देखिए फिर से हमारे पास यहाँ पर फोर फंदे हो गए हैं। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे, अभी इसको ड्रॉप नहीं करने करेंगे। साथ में सेकंड फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब थर्ड फंदा साथ में ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब फोर्थ फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ड्रॉप करेंगे। एक बार और पैटर्न रिपीट करेंगे। बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। हर बार एक एक फंदा साथ में ज्वाइन करते जाएंगे। बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अभी हमने तीन फंदे ड्रॉप नहीं करने हैं, साथ में एक फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए ड्रॉप करेंगे, एस टी सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है। ये देखिए सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड। इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। हर बार इसकी रॉन्ग साइड हम उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे। थर्ड रो राइट साइड। अब देखिए दो रो हमने कंप्लीट कर ली हैं। फिर से यही टू रो ऊपर रिपीट करेंगे, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज होगा। अब देखिए ये वाला पैटर्न जो है वो यहाँ पर आएगा। तो देखिए कैसे करेंगे, इसको शफल करेंगे। अब यही दो रो को एस टी स्लिप करेंगे और स्टार्टिंग में दो फंदे सीधे बुन लेंगे। वन टू। यहाँ से फिर से जैसे हमने फर्स्ट रो में पैटर्न बनाया था वैसे ही पैटर्न स्टार्ट करेंगे। फोर फंदों का हमारा पैटर्न है, तो बैक लूप से पहले हम फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे, साथ में सेकंड फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। थर्ड फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फोर्थ फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे।
ड्रॉप करेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। थर्ड फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फोर्थ फंदा ऐड करेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। तो देखिए बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा साथ में ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। थर्ड फंदा ज्वाइन करेंगे, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फोर्थ फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ड्रॉप करेंगे। अब लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, वन टू ऐसे सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रॉ है रॉन्ग साइड। इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फोर्थ रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। First row right side as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। थर्ड फंदा ज्वाइन करेंगे, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फोर्थ फंदा ज्वाइन करेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए ड्रॉप करेंगे। ये हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। बैक लूप से एक फंदा सीधा बुनेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर बैक लूप से ही फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो हर बार हम इसमें एक एक फंदा ऐड करते जाएंगे। ड्रॉप करेंगे, फिर से बैक लूप से एक फंदा सीधा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा, बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए, एक बार और पैटर्न रिपीट करेंगे। बैक लूप से एक फंदा सीधा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब बैक लूप से ही फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ये देखिए, ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में डाल सकती हैं। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को like, share and subscribe करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watching my video.